Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग social pharmacy का चैप्टर नंबर फोर का लास्ट लेक्चर है ना, यानी कि लेक्चर नंबर सेवन। काफी छोटा है कंपेयर टू जो इसके पुराने लेक्चर्स रहे हैं उसके मुकाबले काफी छोटा लेक्चर है ये। और लास्ट टॉपिक है हमारे पास जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे और इसके अंदर हमारे जो सिलेबस में मेंशन है वो HIV AIDS मेंशन है, जिसको कि हमें थोड़ा सा पढ़ना है, डिटेल में समझना है। यानी अगर बात करें एपिडेमियोलॉजी के बारे में तो हमें HIV AIDS के बारे में पता होना चाहिए। क्लियर है? ऑलमोस्ट समझ में आ गया होगा इसके बारे में। मेरे ख्याल से नाइन्टी परसेंट चीजें आप लोग जानते ही हैं, केवल टेन परसेंट चीजें समझनी है कि लिखना क्या है, क्या टॉपिक आएगा। ठीक है, स्टार्ट करें। चलो, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज अगर हम इसकी बात करते हैं तो हम सबको पता है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज क्या होती है। ऐसी बीमारियां जो सेक्सुअल कांटेक्ट के दौरान एक इंसान से दूसरे इंसान में फैल जाती हैं, उनको हम लोग क्या बोलते हैं? Sexually transmitted disease. तो सिंपल सी बात है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इंफेक्शन, एसटीडीज कह लो या एसटीआईज कह लो, बात एक ही है। आर इंफेक्शंस, ये ऐसे इंफेक्शंस हैं that are passed from one person to another through sexual contact, यानी कि ड्यूरिंग सेक्स ये बीमारी एक इंसान से दूसरे इंसान में फैल जाती है। They are usually spread during vaginal, oral और एनाल सेक्स। ठीक है, नॉर्मली जब वेजाइनल ओरल या एनाल सेक्स होता है उस दौरान एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलता है। लेकिन कुछ बीमारी की बात करें जैसे कि हर्पिस, हर्पिस एक बीमारी होती है जैसे नहीं फपोले टाइप के पड़ जाते हैं, हर्पिस वायरस होता है, या ह्यूमन पेपिलोमा, पेपिलोमा वायरस है, ये are spread by skin to skin contact. यानी कि ये ऐसे हैं कि अगर नॉर्मली क्या है बॉडी में एचपीवी या हर्पिस है, ये ऐसे यहाँ यहाँ फैल जाता है, एक साइड में हो जाता है, तो किसी की स्किन भी अगर टच हो जाती है ना, वो नॉर्मली सेक्सुअली तो फैलता ही फैलता है, लेकिन होने के बाद अगर ये दो ऐसी है कि अगर किसी दूसरे की स्किन भी टच हो रही है तो भी ये फैल जाता है। Some STDs can be pass from pregnant person to baby. कुछ एसटीडीज ऐसी हैं जैसे कि अपना hiv ले लो, जो अगर प्रेग्नेंट लेडी को है तो वो बच्चे के अंदर होने की उसकी संभावना हो जाती है, आइदर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या तो प्रेगनेंसी के दौरान, और when giving birth, या जब उसे वो डिलीवरी दे रही होती है तो उस समय बीमारी उसके अंदर ट्रांसफर हो जाती है। Other ways that, that STD may be spread including during breast feeding. एक और तरीका है कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज एक तो प्रेग्नेंट वुमेन से बच्चे को हो जाती है, प्लस ड्यूरिंग ब्रेस्ट फीडिंग जब माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है तो दूध के माध्यम से भी वो जो बीमारी है बच्चे के अंदर फैल जाती है। ठीक है, थ्रू ब्लड ट्रांसफ्यूजन, हम सबको पता है अगर इन्फेक्टेड ब्लड चढ़ा दिया जाए तो भी एसटीडी फैल जाएगी, तो नॉर्मल सी बात है। और बाय शेयरिंग नीडल्स, है ना, इन्फेक्टेड नीडल किसी को लगा दी जाएगी तो उसको हो जाएगा। तो सेक्सुअल कॉन्टेक्ट के अलावा जो एसटीडीज हैं वो skin to skin contact, pregnant lady से बेबी को, ड्यूरिंग ब्रेस्ट फीडिंग, ड्यूरिंग ब्लड ट्रांसफ्यूजन या शेयरिंग ऑफ निडल के दौरान भी फैल सकता है। बात समझ में आ गई? ठीक है। तो there are more than 20 types of STD जो बहुत ही कॉमन है। उसमें कुछ अगर हम बात करें तो chlamydia, genital herpes, gonorrhoea, HIV जो हमारे सिलेबस में है, एचपीवी, प्यूबिक लाइस, सिफिलिस, ट्राइकोमोनियासिस, कई तरह की है जो कॉमन हमने यहाँ बात, आ, नाम लिख दिया है एग्जाम्पल, जो कि दो चार आपको याद रहने भी चाहिए कि अगर कोई पूछ ले एसटीडीज क्या क्या होती हैं तो आप दो चार नाम यहाँ से बता सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करें अपना hiv को लेकर के। अच्छा, hiv को लेकर बाद में बात करेंगे, पहले हम बात कर लें causes sexually transmitted disease. Sexually transmitted disease के कारण क्या होते हैं? ये बेसिकली बैक्टीरिया, वायरस और पैरासाइट तीनों की वजह से होता है। यानी कि बैक्टीरिया भी फैला, बैक्टीरिया भी कुछ बीमारियों का कारण है, वायरस भी कुछ बीमारियों का कारण है और पैरासाइट भी कुछ बीमारियों का कारण है। Who is affected by sexually transmitted disease? तो ऑब्वियस ही बात है किस, आ, कौन अफेक्ट होगा। ठीक है, most STD affect both man and women, दोनों में इक्वली अफेक्ट करता है ये। But in many cases the health problems they cause can be more severe for women. But womens के अंदर जो इसकी हेल्थ की सीरियसनेस देखी गई है एसटीडी होने के बाद, वो वुमेन्स के अंदर ज्यादा गंभीर पाई गई है। If an STD is pass to a baby it can cause serious health problem. अगर एसटीडी बच्चे में चली जाती है तो उसके अंदर भी बहुत ज्यादा हेल्थ प्रॉब्लम क्रिएट करती है। Now symptoms of sexually transmitted disease. एक आम तौर पर अगर हम बात करें कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज जो इतनी सारी हैं उनमें क्या सिम्टम्स कुछ कॉमन से हैं जो आमतौर पर पाए जाते हैं, तो आओ देखें। STD don't always cause symptoms, जरूरी नहीं कि हमेशा वो सिम्टम्स दिखाए, ठीक है, और may only cause mild symptoms. तो ऐसा भी हो सकता है कि जो सिम्टम्स आ रहे हैं बहुत हल्के सिम्टम्स आ रहे हैं, समझ में नहीं आएगा कि एसटीडी हो गई है, ठीक है। So it is possible to have an infection and not know it. तो ऐसा संभावना है, hiv केस में होता है कि आपको इंफेक्शन है बट आप नहीं जानते कि आपको इंफेक्शन है, ऐसा ज्यादातर हो जाता है। एंड इवन विदाउट सिम्टम्स, कई बार बिना सिम्टम्स के भी इंसान रहता है। STD can still be harmful and may be passed on during sex. अगर आपको सिम्टम्स नहीं भी हैं तब भी एसटीडी आपके लिए, बॉडी के लिए हार्मफुल होती है और वो ड्यूरिंग सेक्स एक इंसान से दूसरे इंसान में ट्रांसफर हो जाती है, ठीक है। इफ देयर आर सिम्टम्स, अगर यहाँ सिम्टम्स हैं तो क्या-क्या सिम्टम्स होंगे? Unusual discharge from the penis और वेजाइना। पेनिस और वेजाइना से कुछ अजीब सा डिस्चार्ज निकलेगा, व्हाइट लिक्विड, गाढ़ा सा लिक्विड हो सकता है। सोर्स और वाट्स, गांठें पड़ सकती हैं, जख्म टाइप के हो सकते हैं जो आपका आसपास का जेनिटल एरिया है। पेनफुल और फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, जो पेशाब आएगी वो बार-बार आएगी और दर्द होगा पेशाब आने पर। इचिंग, खुजली हो सकती है, लालपन हो जाएगा इन द जेनिटल एरिया, जो जेनिटल एरियाज होते हैं उनके आसपास खुजली हो सकती है। जेनिटल एरिया समझते हो ना, जो हमारे रिप्रोडक्टिव पार्ट्स होते हैं, और लालपन हो जाता है, रैशेस से पड़ जाते हैं।
ब्लिस्टर, छाले पड़ जाएंगे, जख्म जैसे हो जाएंगे, इन और अराउंड द माउथ, जो मुंह है उसके मुंह में भी, जो हमारा ये वाला मुंह है उसमें भी छाले वाले पड़ जाते हैं। एबनॉर्मल वेजाइनल ऑर्डर, एक नॉर्मल कंडीशन में वेजाइना की एक तरह का ऑर्डर होता है, गंध होती है, वो ना रह करके एक एबनॉर्मल अजीब सी गंध आती है। एनाल इचिंग, एनाल में, एनस में इचिंग हो सकती है, सोरनेस, खराशें पड़ सकती है ना, पड़ जाती है पॉटी करते वक्त दर्द सा होता है, या खून आ सकता है, पेन हो सकता है, फीवर हो सकता है। ये कुछ कॉमन चीजें हैं, कॉमन सिम्टम्स। अगर इस टाइप की कोई भी सिम्टम्स आपको अपने अंदर दिखाई पड़ते हैं, अब पेन और फीवर में मत चले जाना, जेनिटल पार्ट में कोई चीज दिखती है तो जरूर डॉक्टर से कंसल्ट करें, और एज ए फार्मासिस्ट आप लोगों को ये बातें पता होनी चाहिए। बात समझ में आ गई? चले आगे। तो अब हम स्टार्ट कर लेते हैं अपना hiv जो हमारा सिलेबस में है, है ना। सबको पता है hiv क्या होता है, ह्यूमन इम्यून वायरस। hiv क्या होता है? Human immune virus. तो ह्यूमन इम्यून वायरस या ह्यूमन इम्यून डेफिशिएंसी वायरस, यानी कि जो ह्यूमन इम्यून को डेफिशिएंट कर दे, कम कर दे। hiv को सिंपल ह्यूमन इम्यून वायरस बोल सकते हैं, डेफिशिएंसी हटा देना यहां से। ऐसा वायरस है जो हमारा इम्यून सिस्टम है ना उसको कमजोर बना देता है। क्या कर देता है? कमजोर कर देता है, वीक कर देता है, क्योंकि हमारे इसमें खास तरह के सेल्स होते हैं जो टी सेल्स होते हैं, उनको ये मार करके कम कर देता है। It affect only humans and lives only in human. ये केवल इंसान में होता है और इंसान में ही रहता है। इम्यूनोडेफिशिएंसी यानी कि हमारा जो आ, रोग प्रतिरोधक क्षमता है, हमारा इम्यून सिस्टम है, डेफिशिएंसी रेफर टू लैक, यानी डेफिशिएंसी हो जाती है और ब्रेकडाउन ऑफ इम्यून सिस्टम, या हमारा इम्यून सिस्टम ब्रेक कर जाता है। और यही सबसे बड़ी बात होती है कि छोटी मोटी सर्दी खांसी जुकाम बुखार कुछ भी हो जाएगा, वो बीमारी आपकी ठीक नहीं होती है और कई सारे सिम्टम से आप जकड़ जाते हो और आपकी डेथ हो जाती है। ये तो कई सारे सिम्टम्स आ जाते हैं, that is called syndrome, इसीलिए उसको लास्ट स्टेज होती है, देखेंगे अभी हम लोग, ठीक है। जो hiv होने के बाद जो aids होता है, this is the last stage of HIV infection. अगर आपको hiv हो गया है, आप aids वाली कंडीशन तक नहीं पहुंचे हैं, तो आप ताउम्र एक नॉर्मल जिंदगी जी सकते हैं, यस, ठीक है। आपको अगर hiv है और aids नहीं, hiv की कंडीशन आपकी aids तक नहीं पहुंची है, देखेंगे अभी ये क्या चीज है, ठीक है। What is AIDS? तो फिर aids क्या है? नो डाउट हमारा इम्यून सिस्टम वीक पड़ गया है, इसकी वजह से aids हो जाता है। कारण तो हमारा hiv है, ह्यूमन इम्यून वायरस ही है। तो aids का फुल फॉर्म है एक्वायर्ड, टू एक्वायर का मतलब to develop over a period of time. लंबा समय लगता है, चार पांच साल आठ दस साल में ये आ पाता है, लग पाता है aids, ठीक है ना। इम्यूनोडेफिशिएंसी, इम्यून को कमी हो जाती है, immunodeficiency syndrome, acquired immune deficiency syndrome. Clear है बातें? इम्यून सिस्टम हमारा गेट डेफिशिएंट, सिंड्रोम मतलब group of signs and symptoms. बहुत सारे है ना, खांसी जुकाम खुजली हो रही है, कुछ और दिक्कतें आ गई हैं, बहुत सारे सिम्टम्स आएंगे। कोई एक बीमारी नहीं होती, उसके बहुत सारे सिम्टम्स हो जाते हैं, क्योंकि कोई एक बीमारी जो भी लग रही है वो ठीक ही नहीं हो रही है और दूसरी बीमारियां लगती चली जा रही हैं, क्योंकि आपका इम्यून सिस्टम वीक हो गया है। That collectively indicate a disease.
ठीक है ना, क्योंकि हम सबको पता है कि हम रोजाना इतनी सारी गंदगी चीजों से गुजरते हैं, ठीक है, गंदा खाना खा लेते हैं, बाहर की चीजें खाते हैं, तो हमको छोटी मोटी बीमारी हमारी बॉडी में आती रहती है, लेकिन हमारा इम्यून सिस्टम उनको मार के बाहर निकालता रहता है। ओके, HIV की बात करें तो human immunodeficiency virus जो है is a virus that attack the body's immune system. ये हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम पे अटैक कर देता है, हम सबको पता है ये चीज। If HIV is not treated, अगर उसे ट्रीट ना किया जाए, it can lead to AIDS. HIV होने के बाद वो aids में बदल जाता है, एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम में बदल जाएगा। पहली दिसंबर वर्ल्ड aids डे 1988 में स्टार्ट हुआ था। ये आपका एमसीक्यू क्वेश्चन बनता है। रेड रिबन आपने देखा होगा, इस टाइप से एक रेड रिबन रहता है, ठीक है। International symbol of AIDS awareness, ये 1991 में स्टार्ट हो गया था, ठीक है, एक रेड रिबन रहता है। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके एमसीक्यू बनेंगे। कुछ संस्थाएं हैं जैसे कि नाको, नेशनल aids कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन या NACP, national AIDS control programme, जो 1992 में स्टार्ट हुए थे। तो ये फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है क्योंकि ये इसी के अंदर है। बात समझ में आती है। अब बात करते हैं कॉजेटिव एजेंट aids या HIV, इसका कॉजेटिव एजेंट कौन है? तो human immunodeficiency virus. AIDS की जो कारण है, aids का कारण कौन है? HIV है। It is a disease caused by retrovirus. HIV जो है इम्यून वायरस है, ये कैसा होता है? रिट्रोवायरस। रिट्रोवायरस का मतलब होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। यहां पे मैं बता दूं, नॉर्मली क्या होता है, डीएनए के ऊपर क्या बनता है? आरएनए बनता है। बट हमारा जो ये HIV है इसके अंदर आरएनए होता है और ये अपने आरएनए के ऊपर क्या बनाता है? डीएनए बनाता है। एक एंजाइम होता है, कौन सा? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, ठीक है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज नाम के एंजाइम से अपने आरएनए के ऊपर डीएनए बनाता है और इस डीएनए को हमारे सेल के डीएनए के साथ मर्ज करवा देता है ले जा करके, ठीक है। तो ये डिजीज का कारण कौन है? जो वायरस है, एक रिट्रोवायरस है, हमारा इम्यून डेफिशिएंसी कम कर देता है। कैरेक्टराइज्ड बाय प्रोफाउंड, बहुत ज्यादा इम्यूनोसप्रेशन। क्या कैरेक्टर है इसका? हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम बहुत ज्यादा सप्रेस हो जाता है, वीक हो जाता है। दो टाइप हैं इसके, HIV 1 और HIV 2, which are genetically different but has related forms. एक दूसरे से जुड़े हुए हैं बट जेनेटिकली जीन्स थोड़ा सा दोनों का क्या है, अलग है। HIV 1 is most common type associated with AIDS in US, Europe and Central Africa. जो HIV 1 है वो ज्यादातर कहाँ aids का रूप लिया हुआ उसने? यूएस में, यूरोप में और सेंट्रल अफ्रीका में। जो HIV 2 है वो उसी तरह की बीमारियां पैदा करता है वेस्ट अफ्रीका और इंडिया में। दोनों रिलेटेड हैं, दोनों ही aids पैदा करते हैं, लेकिन HIV 1 यहां ज्यादा पाया जाता है, HIV 2 यहां ज्यादा पाया जाता है। HIV 2 is transmitted less efficiently than HIV 1। ये उतना अच्छे से ट्रांसमिट यानी कि फैलता नहीं, उतना जो है ना फैलाव, जितना इजीली HIV 1 फैल जाता है, HIV 2 उतनी इजीली नहीं फैलता है। सी डी फोर टी लिम्फोसाइट्स, ये इसके प्राइमरी टारगेट हैं, जो हमारे सी डी फोर टी यानी कि हम बोले इसको हेल्पर टी सेल्स, जो हमारे क्या होते हैं, हेल्पर टी सेल्स होते हैं ना, हेल्पर टी सेल्स का काम क्या होता है, बॉडी में जैसे ही कोई घुसेगा बैक्टीरिया वायरस, ये उसको पकड़ करके ले जा करके हमारे इम्यून सिस्टम के सामने रख देगा, देखो भाई कोई अटैक कर दिया है, आ जाओ सब फौज लेकर के। अब इनकी हो गई कमी बेचारों की, तो पहचान ही नहीं पा रहे हैं कौन बाहर का है कौन घर का है, ठीक है। <laughs> तो बाहर के बैक्टीरिया वायरस को पहचानने वाले जो सेल्स हैं हमारे helper T cells, C D four T cells, ये क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। Macrophages and monocytes act as reservoir and spreading of virus. इनके अंदर ये पनपते हैं, फैलते हैं, ये वो सेल्स हैं जिसके अंदर ये मल्टीप्लाई करते हैं। इन, इन मोनोसाइट्स और मैक्रोफेजेस के अंदर जाकर के जो डीएनए होता है अपना डीएनए इसके अंदर मर्ज करते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर ये रिजर्वायर भंडार की तरह रहते हैं, और क्योंकि अब इसके अंदर मर्ज कर गए तो दूसरे टिश्यूज पे अटैक करना आसान हो जाता है। Slow infection with prolonged incubation period, infection काफी धीमा होता है HIV का, धीमे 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 फैलता है ये, और इंक्यूबेशन पीरियड काफी लंबा है, यानी कि सिम्टम्स आने में कई बार दस दस साल तक लग जाता है, ठीक है। आगे आते हैं, पॉजिटिव एजेंट समझ में आ गया, इतना सब कुछ याद ना रहे तो क्या लिखेंगे, ह्यूमन इम्यून वायरस, ठीक है ना, ह्यूमन इम्यून वायरस या human immunodeficiency virus, clear है। एपिडेमियोलॉजी की बात करें तो रिजर्वायर ऑफ इन्फेक्शन कौन होता है, कहां का इन्फेक्शन पाया जाएगा, जो केस है या जो कैरियर है। केस जिसके अंदर सिम्टम्स दिखना स्टार्ट हो गए हैं, कैरियर जिसके अंदर सिम्टम्स अभी तक दिखने स्टार्ट नहीं हुए हैं। Once infected the virus remain in the life long, अगर एक बार आप इन्फेक्शन हो गया तो फिर जिंदगी भर वायरस बॉडी में रहेगा, वो जाता नहीं है, ठीक है। Risk of development AIDS increase with time, समय के साथ, यानी कि अगर आपको HIV हो गया है तो समय के साथ वो HIV इन्फेक्शन आपका aids में धीरे से कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। Symptomless carrier can infect other people for years, जो सिम्टमलेस लोग हैं जिनको पता ही नहीं कि हमको aids हो गया, वो कई सालों तक दूसरों को aids फैलाते रहते हैं, उनको खुद नहीं पता होता कि मेरे को aids है तो दूसरों को फैलाते रहते हैं वो, ठीक है। कम्युनिकेबिलिटी की बात करें कि कब कम्युनिकेबल हो जाता है, begins early after onset of HIV infection and presumably extend throughout life, यानी कि जैसे ही HIV इन्फेक्शन हो जाता है किसी के अंदर तब से वो फैलाना स्टार्ट कर सकता है और पूरी जिंदगी aids को, HIV को फैलाता रहता है, ठीक है। तो इसकी कम्युनिकेबिलिटी लाइफ लॉन्ग रहती है। सोर्स ऑफ इन्फेक्शन की बात करें तो सबसे ज्यादा HIV के जो वायरस हैं हमारे ब्लड में पाए जाते हैं, सीमेन और वेजाइनल फ्लूइड में पाए जाते हैं। यही वजह है कि सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से बचना चाहिए। पस फ्रॉम सोर्स, जो हमारे फोड़े फुंसी होते हैं ना उनमें पस आता है, उनमें बहुत ज्यादा पाया जाता है, और सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड में बहुत ज्यादा पाया जाता है। वहीं पर जो हमारा पसीना है, आंसू है, पेशाब है, थूक है और दूध है मतलब माँ का, इनके अंदर बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। यही वजह है कि पसीना किसी का टच हो जाता है इजीली फैलता नहीं है, क्योंकि HIV की कंसंट्रेशन बहुत कम ना के बराबर रहती है। सबसे ज्यादा अगर ब्लड टच हो गया है, सीमेन या वेजाइनल फ्लूइड टच हो गया है, पस टच हो गया है या सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड टच हो गया है दूसरे के बॉडी में खुले हुए जख्म से, तो बहुत जल्दी फैलता है वो।
होस्ट फैक्टर की बात करें तो 20 से 49 इयर्स के लोग ज्यादा प्रभावित होते हैं। High risk of group male homosexual, ठीक है, मेल जो होमोसेक्सुअल है उनके अंदर ज्यादा संभावनाएं होती हैं। बाइसेक्सुअल, इंट्रावीनस ड्रग अब्यूजर जो सिरिंज से क्या लेते हैं, आ, नशा करते हैं। ट्रांसफ्यूजन रेसिपिएंट ऑफ ब्लड, बहुत से पेशेंट ऐसे हैं जिनको समय समय पर ब्लड की जरूरत पड़ती रहती है, तो ऐसे लोगों को बहुत ज्यादा संभावना होती है कि इन्फेक्टेड ब्लड चढ़ जाएगा। एंड ब्लड प्रोडक्ट्स, ठीक है, <clears throat> साथ में हीमोफिलिक। हीमोफिलिक क्या है, जिनके अंदर खून की कमी रहती है तो उनके अंदर खून चढ़ता रहता है, तो इन्फेक्टेड ब्लड की चढ़ने की संभावना बढ़ जाती है, तो ये होस्ट फैक्टर है, इनके अंदर होने की संभावना ज्यादा है। स्टेजेस की बात करें अगर हम लोग hiv की, तो इसके कुछ तीन स्टेज में हम लोग तोड़ सकते हैं, एक्यूट hiv, क्रोनिक और aids. सबसे पहला होता है एक्यूट, यहाँ पे फ्लू लाइक सिम्टम्स आएंगे that occur days to week after contacting with HIV, हल्का फुल्का जुकाम जैसा रहता है, समझ में नहीं आता है। फिर chronic, also known as latent. Chronic मतलब एक लंबे समय से hiv आपके अंदर, शुरुआत में इन्फेक्शन आ गया, खत्म हो गया, फिर फिर आप एसिम्टोमेटिक हो जाते हैं, लंबे समय तक आपके अंदर hiv है, आपको पता ही नहीं है, can last for several year, कई सालों तक आप लेटेंट, लेटेंट मतलब छुपा हुआ, hiv आपकी बॉडी में है लेकिन आपको पता ही नहीं है, एसिम्टोमेटिक है, और फिर धीरे से बदल जाता है aids में। aids वो कंडीशन आ जाती है, occurs when CD4 cells, जो अपने टी सेल्स थे, count falls below 200 cells per millimetre cube, जब इनकी संख्या 200 से भी कम पहुंच गई, यही निशानी है, मतलब आपको aids हो रखा है, इससे भी नीचे पहुंच जाती है तब मान लो आपको aids हो गया, hiv ने aids का रूप ले लिया। Makes a person vulnerable, vulnerable मतलब जो इजीली जिसको बीमारी हो जाएगी। Opportunistic infection and opportunistic infection मतलब छोटी मोटी बीमारियां जो आसपास लग जाती हैं इंसान को। AIDS defining condition and AIDS defining condition उसकी आ जाती है। तो थर्ड स्टेज में आती है aids, बहुत लंबे समय के बाद। अगर आप यहीं पर अगर आपको पता चल जाता है कि आपको hiv है और आप बहुत ज़्यादा सावधानियां बरतते हैं, प्रॉपर ड्रग्स लेते हैं, तो आप aids वाली कंडीशन तक नहीं पहुंचते हैं, फिर आप एक नॉर्मल जिंदगी जी सकते हैं। मोड ऑफ ट्रांसमिशन ये हम सबको पता है किस किस तरीके से फैलेगा ये, ठीक है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है, सेक्सुअल ट्रांसमिशन हम सबको पता है, ठीक है। ब्लड कांटेक्ट हम सबको पता है, अगर इन्फेक्टेड ब्लड के टच में आ जाएगा दूसरे की बॉडी, बॉडी टच में आने से, है ना, इसलिए कभी भी जिसको aids होता है हमेशा दस्ताने पहन के उसे जख्म वगैरह साफ करने चाहिए। मैटरनल फीटल ट्रांसमिशन, मां से बच्चे को, अनप्रोटेक्टेड सेक्स, ये सेक्सुअल ट्रांसमिशन के अंदर ही आ गया, with multiple partner, sharing needle, needle share कर रहे हो आप, प्रेगनेंसी है, ब्रेस्ट फीडिंग है, ऊपर हमने सब बात कर चुके हैं, ब्लड ट्रांसफ्यूजन, वुंड कॉन्टैक्ट, यानी कि जख्म है, जख्म किसी का है उसको aids है और उसका खून या जख्म का पानी आपके टच हो जा रहा है, आपके जख्म में लग जा रहा है तो हो जाएगा। ऑक्यूपेशनल एक्सपोजर, ऑक्यूपेशनल का मतलब क्या है, जहां पे आप नर्स हैं या वार्ड बॉय हैं और आपके वार्ड में aids पेशेंट एडमिट हैं, तो संभावना होती है कि बहुत ज़्यादा संभावना रहती है गलती से उसका कोई फ्लूइड aids पेशेंट का आपको टच हो जाएगा जो वहां पे काम कर रहे हैं लोग, तो ये ऑक्यूपेशनल एक्सपोजर कहा जाता है।
इंक्यूबेशन पीरियड की बात की जाए कितने लंबे समय का है, तो करंट डाटा सजेस्टेड, जो आपका डाटा सजेस्ट ये बताता है कि incubation period is uncertain, incubation uncertain है, है ना। वो कम से कम छह महीने से लेकर के सिक्स मंथ से लेकर के टेन इयर्स तक देखा गया है, और ये इवन और लंबा, ठीक है ना। तो नॉर्मली हम कह सकते हैं कि from few months to ten years और मोर। तो इंक्यूबेशन पीरियड अनसर्टन है, निश्चित नहीं है। यहाँ पर हम एक ऑन एंड एवरेज कुछ महीनों से लेके दस साल के एवरेज लेके चल लेते हैं। Virus can lie silent in the body for many years, कई सालों तक वायरस ऐसे शांत पड़ा रहता है, ठीक है, मौज ले रहा होता है वो, देखो मुझे पहचानो, ठीक। Among the people infected with HIV possibly ten से थर्टी परसेंट डेवलप AIDS. जिनको hiv होता है उसमें से केवल दस से तीस परसेंट लोग ही होते हैं जिनके अंदर aids पनप जाता है, यानी कि फाइनली कंडीशन aids तक पहुँच जाती है। अनदर twenty five से thirty percent AIDS related complex, और कुछ लोगों के अंदर aids रिलेटेड कॉम्प्लेक्स आ जाता है। क्या है aids रिलेटेड कॉम्प्लेक्स, अभी हम देखेंगे, ठीक है। seventy five percent of those infected with HIV will develop AIDS by the end of ten year, और सेवेंटी फाइव परसेंट जो होते हैं of those infected with HIV will develop AIDS by the end of, पचहत्तर परसेंट लोग ऐसे होते हैं जो लगभग दस साल के बाद उनके अंदर aids की संभावनाएँ क्रिएट हो जाती है, यानी कि aids में बदल जाती है बीमारी। अब ये क्या है aids रिलेटेड कॉम्प्लेक्स, ये भी हम समझेंगे, अभी आगे आएगा, ठीक है। तो इंक्यूबेशन पीरियड में आप चाहो तो ये सब छोड़ देना, ये दो पॉइंट लिख करके काम हो जाएगा, नीचे वाली बात की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन यहां पर आ जाएगा आपका aids रिलेटेड कॉम्प्लेक्स, यहां के आएगा, ठीक है ना, समझे। चलें, क्या है इनिशियल इंफेक्शन की बात करें with the virus and development of antibody. शुरुआत में क्या होता है, वायरस जब ग्रो करता है तो हमारी बॉडी में कुछ खास तरीके की एंटीबॉडीज डेवलप होती है बेटा, ठीक है ना। यही वजह है कि ये जो एंटीबॉडीज हैं, ठीक है, हम लोग डायरेक्ट वायरस का पता नहीं लगा पाते। जब भी aids का टेस्ट होता है तो इन एंटीबॉडीज के लिए होता है, क्या हमारी बॉडीज में ये एंटीबॉडीज हैं, ये खास तरीके की एंटीबॉडीज होती हैं जो HIV वायरस के आने पर ही हमारी बॉडी में बनती हैं। तो हमारी बॉडी में, हमारे ब्लड में अगर ये वाली एंटीबॉडीज पाई जा रही हैं, अब ये कौन सी है क्या है उसका यहाँ डिस्कशन नहीं हो रहा है, तो फिलहाल सिर्फ ये समझे हम वायरस को चेक नहीं कर पाते कहीं भी, है ना, <coughs> कि वायरस बॉडी में है या नहीं है। हम इन एंटीबॉडीज को चेक करते हैं अपने ब्लड के अंदर ये एंटीबॉडीज है तो कंफर्मेशन मिल जाता है कि aids हो गया है, ठीक है। तो इनिशियल स्टेज में क्या होता है, एंटीबॉडीज आ जाती है हमारे में ब्लड के अंदर। Most HIV infected people have no symptoms for the first five years, starting के पांच साल तक लगभग कोई भी सिम्टम्स नहीं आता है। Look healthy and feel well, वो इंसान हेल्दी रहता है और अच्छा महसूस करता है। Can transmit the virus to other, वो दूसरों को वायरस फैला सकता है। Once infected people are infected for life, एक बार इंफेक्शन हो गया तो जिंदगी भर इंफेक्शन रहता है। HIV antibodies two to twelve week blood stream, दो से बारह हफ्तों के बीच में, यानी कि दो हफ्तों से लेकर के बारह हफ्ते, यानी कि लगभग तीन महीने के अंदर अंदर एचआईवी की जो एंटीबॉडीज हैं उसके खिलाफ जो लड़ती हैं वो हमारे ब्लड में आना शुरू हो जाती हैं। विंडो पीरियड, विंडो पीरियड क्या होता है, ये क्वेश्चन आ सकता है। Period before the antibodies are produced, ठीक है, वो समय मतलब आज मान लो आज, आज अगर एचआईवी इंफेक्शन हुआ है और तीन हफ्ते लग गए एंटीबॉडीज आने में, ये तो तीन हफ्ते का समय है, ये क्या कहलाएगा, विंडो पीरियड कहलाएगा, ठीक है। Although the person is infectious, he will test negative on standard antibody blood test, ठीक है ना। विंडो पीरियड में क्या होगा, नेगेटिव आता है क्योंकि उस बीच में एंटीबॉडीज हमारे पास नहीं डेवलप हो पाई हैं। क्लियर होगी बातें। ये इनिशियल इन्फेक्शन स्टेज होती है, यहाँ पर कुछ पता नहीं चल पाता, इसीलिए ये डेंजर है। शुरुआत के टाइम पे तो पता ही नहीं चल पाता है कि एचआईवी बॉडी में घुस गया है, पता ही नहीं चलता है। Now asymptomatic state, asymptomatic में क्या आ गया, इन्फेक्टेड पीपल हैव एंटीबॉडीज। अब इसके बॉडी में एंटीबॉडीज हैं, no overt sign of disease, बीमारी के कोई लक्षण नहीं है। परसिस्टेंट जनरलाइज लिम्फेडेन, लिम्फेडेनोपैथी, एक जो परसिस्टेंट लगातार एक जनरलाइज जो लिम्फेडेनोपैथी है, लिम्फ का जो प्रॉब्लम है वो आपका क्या है, लगातार बना रहता है, ठीक है। इसके अलावा कोई और लक्षण नहीं दिखाई देते हैं। फिर धीरे धीरे समय बढ़ेगा और एड्स रिलेटेड कॉम्प्लेक्स आने स्टार्ट हो जाएंगे, जैसे कि अनएक्सप्लेन्ड डायरिया, डायरिया हो रहा है, लूज मोशन हो रहा है, पता ही नहीं है क्यों है, ठीक ही नहीं होता, थकान बहुत लगेगी, बेचैनी रहेगी, loss of more than ten percent body weight, दस परसेंट से ज्यादा बॉडी का वेट गिर जाएगा और बुखार आता रहेगा, क्यों आ रहा है, किस लिए आ रहा है, कोई पता नहीं है, रात में पसीना आएगा और जनरलाइज्ड लिम्फेडेनोपैथी, ये सिम्टम बना ही रहता है। तो ये होते हैं एड्स रिलेटेड कॉम्प्लेक्स, यानी कि अब अगले स्टेज में आपको एड्स हो जाएगा। एड्स में क्या है, AIDS end stage of HIV infection, HIV infection की आखिरी अवस्था एड्स कहलाती है। Tuberculosis and Kaposi sarcoma seen early, tuberculosis हो जाएगा, सार्कोमा, कैप्सोई सार्कोमा कैंसर का रूप है वो हो जाएगा। When T helper cell drop to hundred, hundred है जो हेल्पर सेल लगभग हंड्रेड या दो हंड्रेड से नीचे आ जाएंगे, ठीक है। Candida oesophagitis, cryptococcus meningitis and penicilliosis, है ना, ऐसे गले का इन्फेक्शन है, मेनिंजाइटिस ब्रेन में जो लेयर होती है उसका इन्फेक्शन है, पेंसिलोसिस, ये सब क्या है हमारी बॉडी में इन्फेक्शंस क्रिएट होना स्टार्ट हो गया, क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम इतना गिर गया है। ये बीमारियां देख लो नॉर्मल, ये आमतौर पर रहती थी आसपास, देखिए हमारा इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रांग था कि इसको पनपने नहीं देता था, लेकिन अब ये पनप रहे हैं। Parasitic infection such as pneumocystis carinii and pneumonia और टैक्सोप्लाज्मा गोनाडाई इंसेफेलाइटिस। तो ये सारी बीमारियां जो हैं, यानी कि जब सौ से नीचे आ गया तो ये सब बीमारियां बुरी तरीके से बॉडी के अंदर पनपने लगती हैं, यही एक तरह से कई सारे सिम्टम्स आने लगते हैं, तभी सिंड्रोम कहा गया है। Now finally AIDS encephalopathy, dementia, brain infection हो जाता है पूरा चारों तरफ, डिमेंशिया भुलक्कड़पन, कुछ चीजें याद नहीं रह रही हैं, डिमेंशिया हो गया है, ठीक है। ये हो गए सारे aids के लक्षण। जब aids आ गया तो मतलब समझ लो आपका ब्रेन गया, बॉडी में तरह तरह के इन्फेक्शन हो जाते हैं, और अल्टीमेटली ओरल, मुंह के अंदर आपको कुछ सिम्टम्स दिखाई देंगे, हेयरी ल्यूकोप्लाकिया, ठीक है, जो प्लेक्स होता है उसमें हेयर टाइप का नजर आएगा, कैप्सोइड सार्कोमा और हर्पीस सिम्प्लेक्स, ये मुंह के अंदर गंदे वाले कैंसर्स और छाले पड़ना आपको स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। बहुत गंदी अवस्था होती है ये, क्योंकि वजह सिर्फ बेटा एक ही है, क्योंकि हमारा जो हेल्पर टी सेल्स है या इम्यून सिस्टम बहुत वीक हो गया है। ये लड़ता था, इनको मारता था, अब ये है नहीं तो ये पनप रहे हैं। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो ये सब किसके अंदर था हमारे पास, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के अंदर। तो चार स्टेज में हमको क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन को समझाना है इसके अंदर। नेक्स्ट है रोल ऑफ फार्मासिस्ट, हम सबको पता है, यहाँ पे आप खुद से भी लिख सकते हैं। Promotion of safe and healthy sexual behaviour, सबसे कहेंगे भैया प्रोटेक्टिव सेक्स का यूज करें, प्रोटेक्शन का यूज करें। Improve the management and control of STI, ठीक है ना, एसटीआई को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, उसकी नॉलेज देना है। Reduce mother to child transmission, समझाएंगे एक माँ को कि अगर ऐसी कंडीशन है तो किस तरीके से बच्चे को प्रोटेक्ट करना है। Provide appropriate post exposure services, अगर aids हो गया तो उसके बाद प्रॉपर पोस्ट एक्सपोजर सर्विसेज, क्या क्या सर्विसेज एक ली जा सकती हैं पेशेंट के द्वारा, वो सब उसको समझाएगा कि ये सब सर्विसेज लोगे, प्रॉपर रहोगे तो ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी। Improve voluntary testing and counselling, ठीक है, वो समझाएगा कि खुद से आए, टेस्ट कराएं, अगर संभावना लग रही है, आपने कोई ऐसी एक्टिविटी करी है कि आपको लगता है कि हाँ ऐसी संभावना है, तो खुद से आएं और चेक कराएं। Providing information to patient regarding disease, medication, है ना, उसके डिजीज के बारे में, दवाइयों के बारे में, डाइट के बारे में, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के बारे में पूरा नॉलेज देंगे पेशेंट को, ठीक है। Assisting the patient in clarifying the doubt and taking suitable decision, patient को असिस्ट करेंगे ताकि उसके डाउट्स हैं, कई बार मन के अंदर है ना भ्रम भी पैदा हो जाता है, तो उन सब चीज़ों को दूर करेगा। Taking suitable decision with respect to management of disease, और बीमारी को लेकर के क्या मैनेजमेंट होना चाहिए, किस तरह से प्रॉपर हम उसको मैनेज करेंगे, कंट्रोल करेंगे, वो सारी चीज़ों को लेकर के वो उसकी हेल्प करेगा। तो ये बातें तो आप मन से बना के लिख सकते हो मेरे ख्याल से, अब तक तो एक्सपर्ट हो गए होगे, लास्ट लेक्चर है इस चैप्टर का ये, है ना, हाँ या ना? तो लो चैप्टर खत्म, ठीक है, लेक्चर भी खत्म, चैप्टर भी खत्म। तो आप सबको पता है करना क्या है। आ, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो ठीक है, मुझसे डायरेक्ट लाइव क्लास में जुड़ना चाहते हो तो ऐप है हमारा जहां पे आप जुड़ सकते हो मात्र ग्यारह सौ रुपये पे करके, ठीक है। सारे सब्जेक्ट्स की वहां पढ़ाई होती है। और सबसे जरूरी चीज, चाहे आप हमसे जुड़े डायरेक्ट या यूट्यूब से पढ़ें, रिवीजन नहीं छोड़ना है, रिवीजन करते रहेंगे। ओके, क्या करेंगे? Revision. Okay, all the best.